Hello aspirants, I welcome you all at Achievers Academy. तो हम एक और पेपर डिस्कस कर लेते हैं, समय नज़दीक है तो प्रीवियस ईयर पेपर थोड़ा सा डिस्कस करना ज़रूरी। तो हम लोग साथ साथ पेपर को डिस्कस करेंगे। ये पेपर है 2019 का, 2020 का हम कर चुके हैं, 2021 का हम कर चुके हैं, अब 2019 का करेंगे। देखो इस पेपर में ना उस समय का करंट अफेयर बहुत पूछा गया है। उस समय जो मीटिंग हुई थी 2019 के आसपास, जो बड़ी बड़ी समिट हुई थी, एक तो वहां से क्वेश्चन आया हुआ है। दूसरा इस पेपर में इंटरनेशनल पॉलिटिक्स से बहुत क्वेश्चन आए हुए हैं, इंटरनेशनल पॉलिटिक्स से। और तीसरा यहाँ इस वाले पेपर में, सिर्फ इसी पेपर में मुझे देखने को मिल रहा है कि पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन से क्वेश्चन आए हुए हैं। ठीक है, कंपैरेटिव पॉलिटिक्स के इन्होंने क्वेश्चन नहीं डाले हुए, पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन टॉपिक से क्वेश्चन आया हुआ है। तो इसका मैंने एक इलाज सोचा है कि हम एक क्विक रिवीजन कर लेंगे, क्योंकि हमने देखो पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन वाला जो टॉपिक है ना अब तक किया नहीं है, हमने नहीं किया, वो मैंने स्क्रीनिंग के लिए रखा हुआ है, because screening के अंदर वो क्वेश्चन पूछे जाते हैं, फर्स्ट लेवल पे वो क्वेश्चन नहीं पूछे जाते, मतलब जो पहले वाला HTET का पेपर होता है उसमें नहीं पूछे जाते। बट 2019 जो है टफेस्ट मैं एग्जाम मानूंगी, टफेस्ट सेशन था ये Political Science या किसी भी एग्जाम के लिए सबसे मुश्किल पेपर था 2019 वाला। तो जो पबेड के हम एक क्विक रिवीजन कर सकते हैं ना, जिससे हम सेफ साइड फील करेंगे खुद को कि हम इसको छोड़ भी नहीं रहे हैं, एक अंदाजा लगा के हम स्मार्ट गेस कर सकते हैं। तो कल 100% हम लोग पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन की एक इंपॉर्टेंट चीजों की क्विक रिवीजन हम जरूर कर लेंगे, ठीक है, क्योंकि इस पेपर में ना आप देखोगे पबेड से काफी क्वेश्चन आए हुए हैं। ठीक, तो हम इस टॉपिक को शुरू करते हैं, तो घबराएं मत, ठीक है। तो पबेड के जितने टॉपिक्स हैं ना, हम लोग उसको एक क्विक रिवीजन में कल की क्लास में हम लोग कवर कर रहे हैं, और जब स्क्रीनिंग की तैयारी करेंगे तो उसको हम डिटेल में करेंगे, ठीक है ना, क्योंकि पबेड दो फेजेस में होता है। एक होता है फैक्चुअल फेज पबेड का, एक होता है फैक्चुअल फेज जिसके अंदर उसके थिंकर्स आते हैं, और एक होता है उसका कंसेप्चुअल बेस जिसके अंदर उसकी थ्योरी आती है। तो मैं दोनों का निचोड़ करके एक वीडियो एक टेबल की फॉर्म में आपको बताना चाहूंगी, एक टेबुलर फॉर्म में कुछ डिटेल्स दूंगी जो हमारे पेपर के लिए इंपॉर्टेंट होगी काफी, ठीक है। तो हम पहला क्वेश्चन करते हैं। मैंने बताया उस समय के करंट अफेयर से काफी क्वेश्चन आए हुए हैं। उस समय जी, जी फिफ्टीन की बातें चल रही थी, तो जी फिफ्टीन पे क्वेश्चन आ गया। ये पूछ रहा है इनमें से कौन मेंबर जो है वो जी फिफ्टीन का है, ग्रुप ऑफ फिफ्टीन का है। जैसे जी सेवन है, जी सेवेंटी सेवन है, जी फिफ्टीन है, ठीक है, पूछ लिया जाता है, मेंबर्स कंट्री पूछ ली जाती है। जैसे अभी पूरी उम्मीद है यूरोपियन यूनियन के बारे में पूछने की, आसियान के बारे में पूछने की, ठीक है, एससीओ के बारे में पूछने की, क्योंकि इनकी हाल ही में मीटिंग हुई है। तो ये तीन जो बॉडीज हैं इनको आपको हंड्रेड परसेंट तैयार कर लेना है। मेंबर्स कौन है, कब बने, किस ट्रीटी से बने, पहले क्या थे, अब क्या है, सब कुछ आपको करना है। अब इनकी मीटिंग कहाँ हुई है, एक ईस्ट एशिया समिट भी अभी हुई है, ईस्ट एशिया समिट ये भी अभी हुई है इसी महीने में। इन चीजों को आप लोगों को डिटेल में प्रिपेयर कर लेना है।
ठीक है, मतलब रिवीजन कर लेना है, मैंने करवा तो दिया ही है ये नोट्स में, आपको रिवीजन कर लेना है। तो देखो इनमें से जी फिफ्टीन की कंट्रीज कौन सी हैं, ये सभी मैक्सिको, ईरान, चिले, चिली, श्रीलंका सभी ही जी फिफ्टीन की कंट्रीज है, साथ में इंडिया भी ग्रुप ऑफ फिफ्टीन की कंट्री है। ठीक है, तो आंसर क्या आ गया इसका, फोर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसने जापान को ग्लोबल सिविलियन पावर कहा है? आपको पता है जापान के ऊपर 1945 में हिरोशिमा और नागासाकी पे न्यूक्लियर अटैक हुआ था। अब उस न्यूक्लियर अटैक के बाद जो जापान है उसको यूएसए के द्वारा क्या कहा गया कि हम आपको डिफेंस का सारा चीज देंगे, हम आपको सिक्योरिटी देंगे, आप अपने न्यूक्लियर हथियार नहीं बनाओगे। मतलब वो एक सिविलियन पावर था, वो एक सिविलियन पावर था, बहुत ज्यादा न्यूक्लियर हथियार जो है जापान बनाता ही नहीं है, यूज ही नहीं करता। तो इसीलिए उसको एक सिविलियन पावर के रूप में कहा, असैनिक शक्ति के रूप में बोला किसने, यूइची फुनाबाशी ने। यूइची फुनाबाशी ने उसको जापानी, जापान को ग्लोबल सिविलियन पावर कहा है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसने इमर्जिंग वर्ल्ड को मैकवर्ल्ड कहा है? मैकवर्ल्ड जैसे मैकडोनल्ड, मैक का मतलब ही होता है डेवलप्ड। किसने कहा है? बेंजामिन बार्बर ने। ये हमने अपने नोट्स में पढ़ा था जब हम इंटरनेशनल पॉलिटिक्स की थ्योरी कर रहे थे। तो मैकवर्ल्ड ने बेंजामिन बार्बर कहा है। ठीक है, ये बुक पूछी है, बुक है morality and administration in democratic government. ये पबेड का ही क्वेश्चन है। पबेड जो अपनी टॉपिक है यूनिट नंबर नाइन है नेट वाले स्टूडेंट्स के लिए, और यूनिट नंबर नाइन है अपने सिलेबस में, क्योंकि HTET का तो देखो कोई सिलेबस दे नहीं रखा, तो हम नेट के सिलेबस के अकॉर्डिंग ही टॉपिक्स को छांट छांट के पढ़ रहे हैं प्रीवियस ईयर पेपर के हिसाब से। तो ये पबेड जो टॉपिक है इससे ये क्वेश्चन लिया हुआ है। इस बुक का ऑथर पूछा गया है, morality and administration in democratic government. कौन है इसका author? Paul H Appleby. Paul H Appleby जो है इस बुक के ऑथर है। ठीक है, फिर उस समय इंडिया अफ्रीका फोरम चल रहा था। ठीक है, ये 2017 में इंडिया अफ्रीका फोरम हुआ था शायद, जहां तक मैं करेक्ट हूं 17-18 के आसपास हुआ था। तो 2019 में इसने क्वेश्चन पूछ लिया कि second India Africa forum summit कहाँ हुआ था, तो ये एडिस अबाबा में हुआ था। तो अभी भी पूछ लेंगे बहुत सारी, जैसे यूरोपियन यूनियन का कहाँ हुआ या जो अभी अभी हुई है उनके बारे में अपने को याद रखना है। ठीक है, फिर ये पूछ रहा दलित मजदूर किसान पार्टी किसने बनाई थी? जहां पे हमने अपने सोशल मूवमेंट किए हैं वहां हमने पढ़ा है चरण सिंह ने बनाई थी 1984 में। 1984 में चरण सिंह ने बनाई थी। ठीक है, उसके बाद लिंकिंग पिन मॉडल किसने डेवलप किया है? ये रेंसिस लाइकार्ट ने किया है, और ये भी अपना पबेड से क्वेश्चन आया हुआ है। लिंकिंग पिन मॉडल जो है ये क्या है, इसको मैं आपको नेक्स्ट सेशन में बताती हूँ कि लिंकिंग पिन मॉडल है क्या, जब मैं पबेड कराऊंगी, रेंसिस लाइकार्ट। ठीक है, उसके बाद अब देखो जो एचएसएससी है जिसने ये पेपर लिया था उसने इस क्वेश्चन का आंसर दे रखा है बी, लेकिन एनसीईआरटी भी कहती है इसका आंसर ए, और मैंने भी हर जगह इसका आंसर ए ही पढ़ा है 1971। क्वेश्चन क्या है देख लेते हैं। इंडिया और बांग्लादेश, अच्छा ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है, ये यूएसएसआर नहीं है, इसका आंसर स्टूडेंट्स, इसका आंसर जो है वो बी बी ही आएगा, 1972।
क्वेश्चन ये बोला हुआ है, क्वेश्चन क्या है स्टूडेंट्स? क्वेश्चन ये है कि इंडिया और बांग्लादेश ने, इंडिया और बांग्लादेश ने, एक मिनट, ठीक है मैंने क्वेश्चन गलत पढ़ा था, आंसर बी ही आएगा इसका। इंडिया और बांग्लादेश ने फ्रेंडशिप ट्रीटी 25 साल के लिए कब साइन की है? फ्रेंडशिप ट्रीटी 25 साल के लिए कब साइन की है? आपको पता है इंडिया और यूएसएसआर ने, इंडिया और यूएसएसआर ने फ्रेंडशिप ट्रीटी यानी मैत्री संधि 1971 में साइन की थी 20 साल, 20 साल के लिए, है ना, 20 साल के लिए। ये पूछ रहा भारत और बांग्लादेश ने 25 साल के लिए फ्रेंडशिप ट्रीटी कब साइन की है? 1972 में। तो आंसर क्या आ जाएगा? 1972। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 99 क्या कह रहा है, इसको पढ़ो, इस स्टेटमेंट को पढ़ो और अंदाजा लगाओ कि ये किसका नेचर था, ऐसा खूंखार सा नेचर किसका था। देतांत शांति का जनक नहीं है। देतांत याद करो वो फेज था जो 1962 से शुरू हुआ था, ठीक है, जो 1962 से शुरू हुआ था, ये वो फेज है क्यूबा मिसाइल क्राइसिस के बाद, जब शीत युद्ध के अंदर थोड़ा सा ठहराव आ गया था कि बस अब लड़ते नहीं, बहुत हो गया, तो ये शांति का फेज था। देतांत शक्ति का जनक नहीं है। कौन कह रहा है कि देतांत शांति का जनक नहीं है? मतलब इस देतांत फेज की वजह से शांति नहीं आई है, बल्कि जो ये एटॉमिक बैलेंस बना है ना, जो ये न्यूक्लियर बैलेंस बना है कि मेरे पास भी न्यूक्लियर हथियार है, तेरे पास भी न्यूक्लियर हथियार है, उन दोनों की वजह से शांति आई है, न्यूक्लियर बैलेंस की वजह से शांति आई है। ये किसने कही? कौन न्यूक्लियर पावर को, कौन शक्ति को बढ़िया बताता था? मार्गेनथाउ। यथार्थवादी था ना, रियलिस्ट था, तो आंसर क्या आएगा? फर्स्ट हैंस जे मार्गेनथाउ। ठीक है, अगला क्वेश्चन क्या है, किसने ये कहा कि इंटरनेशनल पॉलिटिक्स, इंटरनेशनल पॉलिटिक्स अंतरराष्ट्रीय रा, राजनीति में अगर रूल ऑफ लॉ हम ले आए, कानून का शासन ले आए, तो ये पूरी अंतरराष्ट्रीय राजनीति एक चिड़ियाघर बन जाएगी। इंटरनेशनल पॉलिटिक्स जो है वो जू बन जाएगी, चिड़ियाघर, कौन कर रहा है, क्या कर रहा है, चाहे चाहे सब खराब हो जाएगा अंतरराष्ट्रीय राजनीति में। तो ऐसा कौन व्यक्ति था जो पूरे वैश्विक स्तर की सोच रहा था, शांति की बातें करता था? वुड्रो विल्सन। आपको पता है ना, फर्स्ट वर्ल्ड वॉर के बाद 1919 में वुड्रो विल्सन सक्रिय होते हैं और इन्हीं की वजह से जो आपका लीग ऑफ नेशन था वो बना था, लीग ऑफ नेशन बना था, वो बना था। तो ये इंटरनेशनल के पॉलिटिक्स के अंदर रूल्स की बातें वुड्रो विल्सन ही करते थे। आंसर क्या आ गया? बी। 101 नंबर क्वेश्चन है, administrator is a moral act and the administrator is a moral agent. क्या कह रहा है? एडमिनिस्ट्रेशन यानी लोक प्रशासन एक नैतिक कार्य है and the administrator is a moral agent, और प्रशासक एक नैतिक अभिकर्ता है। ये स्टेटमेंट किसने दिया? अगेन ये पबेड का क्वेश्चन है, ऑड ऑडवे टेड ने दिया है। ठीक है, अभी मैं इसको एक्सप्लेन करूं भी तो तुम्हें समझ नहीं आएगा क्योंकि हमने इसका कुछ भी नहीं पढ़ा हुआ, तो अभी सिर्फ आप आंसर मार्क देख लीजिए कि इसका क्या है। उसके बाद ऑपरेशन ऑल क्लियर, कौन से देश ने भारत की सहायता ली थी ऑपरेशन ऑल क्लियर में? तो ये ऑपरेशन ऑल क्लियर भूटान में चला था। ठीक है, भूटान का ये ऑपरेशन है और ऑपरेशन ऑल क्लियर में जो है भूटान ने भारत की मदद ली थी। एक मिनट।
ओके, देखो जो ऑपरेशन ऑल क्लियर है, ये ऑल क्लियर 2003 और 2004 में चला था, ठीक है। क्यों? क्योंकि जो असम के जो लोग हैं, असम का सेपरेटिस्ट ग्रुप जो है, वो रॉयल भूटान आर्मी, भूटान की आर्मी के खिलाफ आवाज उठा रहे थे, उसके खिलाफ कुछ एक्शन ले रहे थे, जिसकी वजह से, जिसकी वजह से जो है असम सेपरेटिस्ट इंसर्जेंट ग्रुप जो थे असम के, कुछ ऐसे ग्रुप थे जो उग्रवादी टाइप के थे, आप ऐसा कह सकते हो, असामाजिक तत्व थे जो भूटान के लिए परेशानी क्रिएट कर रहे थे। तो उनको हटाने के लिए ऑपरेशन ऑल क्लियर में भारत का सहारा मांगा था। 2003 और 4 में ये मिशन चला था, ठीक है। फिर अगली बुक पूछ रखी है the decline of American power, international politics से। किसने लिखी है ये बुक? ये बुक लिखी है इमैनुअल वॉलरस्टीन, ठीक है, इमैनुअल वॉलरस्टीन की ये बुक है। उसके बाद उस समय ये सबमिट हुई थी अप्रैल 2018 में, तो 2019 के पेपर में क्वेश्चन पूछ लिया। इंडिया नॉर्डिक समिट कहाँ हुई थी? स्टॉकहोम में हुई थी। ये तो फैक्चुअल सा क्वेश्चन है, इसमें क्या ही एक्सप्लेन करूं। क्वेश्चन नंबर 105 क्या कहता है? Which of the following thinkers argued that bureaucracy is interested, ये ब्यूरोक्रेसी पबमेड से क्वेश्चन है। Bureaucracy is interested in increasing governmental control of everyday life to the extent that every bureaucratic society runs the risk of becoming a totalitarian society. ये क्या कह रहा है कि नौकरशाही जो है, जो ब्यूरोक्रेट्स होते हैं, वो रोजमर्रा की जिंदगी में सरकारी नियंत्रण को इस हद तक बढ़ाने में दिलचस्पी रखते हैं, मतलब कि गवर्नमेंट कंट्रोल को इतना ज्यादा बढ़ा देते हैं कि प्रत्येक नौकरशाही समाज में अधिनायकवादी समाज में बदल, भाई ऐसा लगने लगता है कि ये सरकार ना टोटलिटेरियन हो जाएगी, ऐसा लगता है कि सरकार ही सब कुछ, जीना मरना सब कुछ यही बताएंगे तो होगा। ये स्टेटमेंट किसने दी थी? हायक ने दी थी, ठीक है, हायक ने ये स्टेटमेंट दी थी। इस स्टेटमेंट को अभी के लिए आपको याद ही करना पड़ेगा। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, अगला क्वेश्चन पूछा है इंटरनेशनल पॉलिटिक्स से कि which of the following thinker argued that peace prevails once one state establishes primacy, मतलब कि किसने यह तर्क दिया एक राज्य द्वारा प्रधानता स्थापित करने के बाद शांति बनी रहती है। भाई एक राज्य अगर प्रधान बन जाए ना, एक नेशन, तो शांति बनी रहेगी। प्रधान्य राज्य में युद्ध लड़ने की आवश्यकता का अभाव होता है। और प्रधान्य राज्य कौन बनेगा, कौन हेड बनेगा, किसको चौधरी बनाए? जो लड़ना ही नहीं चाहता, जो कभी लड़ना ही नहीं चाहता। तो ऐसी शांत स्वभाव की बातें कौन करता था? ए एफ के ऑर्गेन्स्की करता था कि ऐसे देश को प्रधान बना दो, चौधरी बना दो जो लड़ना ही नहीं चाहता और पूरे विश्व में शांति आ जाएगी, ठीक है। तो ए एफ के ऑर्गेन्स्की ऐसी बातें करता था।
Which of the following thinker has concept of global rationality? Global rationality का विचार किसने दिया? ये सिंपल है, रॉबर्ट ऑडी ने ये विचार दिया था। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है मार्गेनथाउ के बारे में कि इनमें से कौन सी बुक मार्गेनथाउ की लिखी गई है? The purpose of American politics, the truth and power and the defence of national interest, ये तीनों ही बुक मार्गेनथाउ की है। क्वेश्चन ए वन जीरो एट का आंसर आएगा 4। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा है कि किसने ये कहा है, किसने ये कहा है कि प्रमुख शक्तियों के बीच शक्ति की समानता युद्ध की संभावना को कम करती है। जब हम ये इंटरनेशनल पॉलिटिक्स में थ्योरीज पढ़ रहे थे, वहां पे मैंने आपको बैलेंस थ्योरी बताई थी। उस बैलेंस थ्योरी के अंदर मैंने बताया था कि अगर सबके पास बराबर शक्तियां आ जाए तो युद्ध की संभावना कम हो जाती है, क्योंकि सामने वाले को खतरा हो जाता है, मैं मारूंगा तो सामने वाला भी मारेगा। तो जॉन मर्शाइमर ने ऐसी बातें कही थी, ठीक है। उसके बाद ये इस बुक का ऑथर कौन है? Territory authority and rights book का ऑथर है सस्किया सेजेन। सस्किया सेजेन इस बुक के ऑथर हैं। बुक का नाम आपको याद रखना पड़ेगा। उसके बाद ये क्वेश्चन हमने पढ़ा था कि जटिल अंतर अंतर्निर्भरता, कॉम्प्लेक्स इंटरडिपेंडेंस का कंसेप्ट किसने दिया था, आइडिया किसने दिया था? दो ने दिया था, कोहेन ने और जोसेफ नाई ने। तो ये अपने नोट्स में से है, ठीक है। किसने कहा था, किसने परमाणु प्रतिशोधी खतरे को लौकिक धोखा कहा है? ये हमने नहीं पढ़ा था पहले, तो इसको याद रखोगे कि जॉर्ज बॉल ने, जॉर्ज बॉल ने न्यूक्लियर रिटेलिएटरी थ्रेट को कॉस्मिक ब्लफ कहा है, ठीक है, एक धोखा कहा है परमाणु प्रतिशोधी खतरे को, ठीक है, कि कुछ खतरा वतरा नहीं है, सामने वाला कुछ नहीं करेगा अगर आपने अटैक कर दिया तो। तो जॉर्ज बॉल इस बात को कहता था वो एक कॉस्मिक, एक लौकिक धोखा है, कुछ नहीं है वो, ठीक है। 113 नंबर क्वेश्चन ये हमने पढ़ा है कि पर्यावरणवाद से है ये क्वेश्चन, मैंने अभी हाल ही में आपको ये टॉपिक करवाया था। Which of the following thinker has formulated the Gaia hypothesis related to environmentalism? यानी जो गाया प्राकलन, प्राकल्पना है, अब आपको याद होना चाहिए कि गाया क्या था, ठीक है। जेम्स लवलॉक की ये कल्पना थी, मैंने आपको बताया था क्या होता है गाया हाइपोथेसिस, पर्यावरणवाद, नोट्स भी आपको दे दिए थे और मैंने एक्सप्लेन भी किया था बहुत अच्छे से ये टॉपिक, क्योंकि मुझे पता था कि ये क्वेश्चन जो है वो बनने की पूरी उम्मीद, ठीक है, मतलब ये वाला जो टॉपिक है काफी इंपॉर्टेंट है पर्यावरण। According to J W Fessler, which of the following factor is not responsible for centralization and decentralization? Again ये पबएड का क्वेश्चन है। तो ये कह रहा है कि मान लो आपको नहीं आता ये, आपको सीधा सा क्वेश्चन आ गया है और हमने नहीं पढ़ा, हम इसको कैसे गेस करेंगे? केंद्रीयकरण या विकेंद्रीयकरण। केंद्रीयकरण क्या होता है? सारी पावर एक के ही हाथ में चले जाना। विकेंद्रीयकरण क्या होता है? ऊपर से पावर लेके नीचे वाले तक दे देना, इसको विकेंद्रीयकरण कहते हैं। अब पावर की बातें हो रही हैं, कुछ रिस्पॉन्सिबिलिटीज की बातें हो रही है, तो रिस्पॉन्सिबिलिटीज की बातें हो रही हैं, सीधी बात है, ठीक है। एडमिनिस्ट्रेटिव शक्तियां ऊपर से नीचे या नीचे से ऊपर जा सकती हैं।
कुछ काम करने की शक्ति यानी फंक्शनल फैक्टर ऊपर से नीचे, नीचे से ऊपर जा सकते हैं। भाव का क्या ऊपर से नीचे, नीचे से ऊपर जाएगा। इमोशनल फैक्टर थोड़ा ना नीचे से ऊपर ट्रांसफर हो जाएंगे इमोशन, या ऊपर से नीचे ट्रांसफर हो जाएंगे। तो उसने कुछ पूछा नॉट रिस्पॉन्सिबल, आंसर क्या आ जाएगा? चार। ये तो हो गई बच्चों वाली बात। वैसे आपको याद ये रखना है जे डब्ल्यू जो फेजलर थे उन्होंने तीन फैक्टर्स की बातें की थी। ये तीनों factor, factor of responsibility, administrative factor और फंक्शनल फैक्टर। ठीक है, ये पबेट का क्वेश्चन है, बट नहीं भी किया तो भी ये क्वेश्चन हम क्रैक कर सकते हैं। क्वेश्चन नंबर 115 है, who among the following termed the work of Elton Mayo and the human relations school as cow sociology. गाय समाजशास्त्र किसने कहा है एल्टन मेयो और मानव संबंध अभिगम को? डैनियल बेल ने कहा है। ये एक फैक्चुअल क्वेश्चन है जो पबेट से लिया है। ज्यादातर क्वेश्चन इस वाली उसमें पबेट से क्वेश्चन आ रहे हैं। ठीक है, तो मैं एक टेबुलर फॉर्मेट में आपको ये चीजें करवाने वाली हूं कल की क्लास में। Erna Solberg is prime minister, ये करंट से है, उस समय के करंट अफेयर से। अर्ना सोलबर्ग जो प्राइम मिनिस्टर थी किसी देश की, इंडिया आती है जनवरी 2019 में, तो उन्होंने आपका ये पेपर में डाल दिया है, दिसंबर 2019 में तुम्हारा ये पेपर हो रहा है और उन्होंने पूछ लिया जनवरी 2019 की बातें, तो आपको बताना है कि ये जो अर्ना सोलबर्ग आई थी ये कौन से देश की प्रधानमंत्री थी, नॉर्वे की प्रधानमंत्री थी। ठीक है, किसने किसने हिरार्की ऑफ नीड्स का आइडिया दिया है, किसने आवश्यकता की पदानुक्रमिता को विचार प्रस्तुत किया है, अब्राहम मैस्लो ने। फैक्चुअल क्वेश्चन आए हुए हैं, कंसेप्ट नहीं आए हुए हैं, फैक्ट आए हुए हैं। ठीक है, उसके बाद क्वेश्चन पूछा है कि चीफ एग्जीक्यूटिव जो होता है, ये आपके संविधान पॉलिटी वाले टॉपिक से है कि जो मुख्य प्रशासक होता है उसके क्या-क्या कार्य होते हैं। जो मुख्य प्रशासक चीफ एग्जीक्यूटिव, एडमिनिस्ट्रेटिव पॉलिसी बनाना, यस, को क्या काम करना है ये बताएगा। डायरेक्शन या कमांड देना कि तुझे ये करना है, तुझे ये करना है, सहयोग बनाना सबके बीच में, और प्रतिष्ठा, प्रशासन की प्रेस्टीज यानी प्रतिष्ठा को मेंटेन करके रखना। सभी के सभी काम चीफ एग्जीक्यूटिव के होते हैं। जैसे प्राइम मिनिस्टर एक चीफ एग्जीक्यूटिव है, प्रेसिडेंट एक चीफ एग्जीक्यूटिव है, तो आंसर क्या आ जाएगा, चार। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 119, 119 ये हमने पढ़ा था कि which of the following thinker considered world order between people to be more fundamental and primordial than international order. कौन सा विचारक ऐसा है जिसने लोगों के बीच विश्व व्यवस्था को अंतरराष्ट्रीय व्यवस्था की तुलना में अधिक मौलिक और बुनियादी माना कि विश्व व्यवस्था ज्यादा इंपॉर्टेंट है अंतरराष्ट्रीय व्यवस्था की तुलना में। तो हेडली बुल जो है वो ऐसी बातें करता था, ये हमने किया भी था। उसके बाद कौन है जो Latin American nuclear weapon free zone treaty, ये एक ट्रिटी है, ये एक संधि है, ठीक है, कि लैटिन अमेरिका के अंदर हम न्यूक्लियर वेपन नहीं बनाएंगे, ये एक संधि साइन हुई थी। इस संधि का एक और नाम था जिसको कहते हैं ट्रीटी ऑफ, ट्रीटी ऑफ तल के लोलको, ठीक है, ट्रीटी ऑफ तल के लोलको। तो ये इसी संधि का दूसरा नाम पूछा है तो हमने बता दिया कि ये इसका नाम है, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है कि इनमें से कौन से थिंकर ने, ये कंपैरेटिव पॉलिटिक्स का है, ये हमने किया हुआ है, कौन से थिंकर ने प्रेसिडेंशियल सिस्टम को वन पर्सन एग्जीक्यूटिव कहा है? लिज फार्ट ने। किसने? लिज फार्ट ने। ये क्वेश्चन हमने किया हुआ है, ठीक है। The terminology layer cake federalism is used for which type of संघवाद? परत, परत केक संघवाद किसको कहते हैं? किस संघवाद की शब्दावली के लिए लेयर केक फेडरलिज्म शब्द का यूज होता है? ड्यूअल फेडरलिज्म, डुअल फेडरलिज्म, दोहरा संघवाद, ठीक है, उसको हम लेयर केक फेडरलिज्म भी कहते हैं। उसके बाद अगला क्वेश्चन है कि इंस्टीट्यूटेड सॉवरेनिटी और अक्वायर्ड सॉवरेनिटी का कंसेप्ट कौन से थिंकर ने दिया था? हमने ये पढ़ा है सॉवरेनिटी के अंदर संप्रभुता के बारे में, जहां पे मैंने आपको पावर और सॉवरेनिटी के कंसेप्ट कराए थे कि थॉमस होब ने बताया था अक्वायर्ड सॉवरेनिटी क्या होती है और इंस्टीट्यूटेड सॉवरेनिटी। अक्वायर्ड जो आपने बाद में संप्रभुता हासिल की है, ठीक है, इंस्टीट्यूटेड जो ऑलरेडी आपके अंदर है, तो ये थॉमस होब्स ने बताई थी। उसके बाद equality of welfare, equality of welfare, which one of the following thinker refutes equality of welfare? निम्नलिखित विचारकों में से कौन सा संसाधनों की समानता का खंडन करता था? तो ये था आपका माइकल वॉल्जर। माइकल वॉल्जर था जो इक्वालिटी ऑफ वेलफेयर यानी कि संसाधनों की समानता का खंडन करता था। कहता था ऐसा कुछ भी नहीं होता कि सबको बराबर संसाधन दिए जाए, ठीक है, तो इसका खंडन करता था ये। फिर एक ये लिस्ट हम जरूर पढ़ेंगे, YouTube पे भी करेंगे और ऐप में भी, कि कौन से राज्य की कितनी सीटें। हर साल एक क्वेश्चन पक्का आ रहा है लोकसभा, विधानसभा और राज्यसभा की सीटों, तो हम एक लिस्ट ये पहले ही प्रिपेयर करके रख लेंगे। Number of seat Telangana state के अंदर 40 है, इसको याद रखोगे, ठीक है। फिर ये क्वेश्चन पूछा है कि भारत सरकार नियम 1961 के अनुसार मंत्रिमंडल सचिवालय को आवंटित भारत सरकार का कार्य डैश को आवंटित किया जाता है और सदैव उन्हें ही आवंटित किया जाएगा। ये क्या कह रहा है? ये कानून है भारत सरकार कार्य आवंटन नियम 1961। ये इसने ना क्वेश्चन को मुश्किल कर दिया। इसने सीधा सा ये पूछा है कि जो पोर्टफोलियो बंटते हैं वो पोर्टफोलियो कौन बांटता है? पोर्टफोलियो यानी कि ये मंत्रालय तुम्हारा, ये मंत्रालय तुम्हारा, ये मंत्रालय तुम्हारा, कौन बांटता है? प्राइम मिनिस्टर। प्राइम मिनिस्टर ही तो बताते हैं ये मंत्री ये बनेगा, ये मंत्री ये बनेगा। तो आंसर क्या आएगा? Prime minister. Question number 127, Who among the following acknowledges the concept of positive liberty understood in the Russian framework is prone to totalitarian manipulation? ये क्या कह रहा है? कह रहा है जो सकारात्मक स्वतंत्रता की अवधारणा है, रूस सकारात्मक स्वतंत्रता की बातें कर रहा है, पॉजिटिव लिबर्टी क्या था कि हर चीज में सरकार का हस्तक्षेप, सरकार का हस्तक्षेप हो सकता है, वो उसको बुरा नहीं मानते, तो पॉजिटिव लिबर्टी कहते हैं। लेकिन रूस जिस पॉजिटिव लिबर्टी का बात कर रहा है उससे सर्वाधिकार बढ़ जाएगा, ये स्टेटमेंट किसका है? ये चार्ल्स टेलर का है। ठीक है, ये एनसीईआरटी में भी कुछ हिंट्स दे रखी है इसकी। Which of the following does John Rawls call the primary subject of the principle of justice? हमने पढ़ा था जॉन रॉल्स की थ्योरी ऑफ जस्टिस, उसने प्रिंसिपल ऑफ जस्टिस का प्राइमरी सब्जेक्ट किसको कहा है? बेसिक स्ट्रक्चर। ठीक है, मूल संरचना को उसने प्रिंसिपल ऑफ, अ, प्राइमरी सब्जेक्ट कहा है, मूल संरचना। उसके बाद क्वेश्चन है आपका कि which of the following thinker used economic models in political decision making process? Political decision में, यानी कि जब भी राजनीति के डिसीजन लेने हैं तो कौन सा थिंकर ऐसा है जिसने इकोनॉमिक मॉडल्स का यूज किया है? ये पबेड का क्वेश्चन है और इसका आंसर आएगा एंथनी डाउन। एंथनी डाउन ऐसा था जो राजनीति के डिसीजन भी पॉलिटिकल डिसीजन के अकॉर्डिंग लेता, पॉलिटिकल डिसीजन जो है आर्थिक मॉडल के अकॉर्डिंग लेता था। ठीक है, तो याद रखोगे इसको, Anthony Downs. Who among the following believes that the content of the directive principle of state policy, वो किसका ऐसा मानना है कि राज्य के नीति निदेशक तत्वों की विषय वस्तु एक सीमा तक उपनिवेशवाद विरोधी क्रांति की देन है? मतलब कौन ये कहता है कि जो डीपीएसपी है वो काफी हद तक जो एंटी कॉलोनियल रिवोल्यूशन चला था ना, उसके लिए, उसकी वजह से आया है। तो ग्रैनविल ऑस्टिन का ऐसा मानना था। आंसर क्या आएगा इसका? सी, ग्रैनविल ऑस्टिन। ठीक है, किसने इंडिया को डेमोक्रेटिक डेवलपमेंट स्टेट कहा है? पॉल ब्रास ने। ठीक है, ये सीधा सा है, इसमें कुछ ज्यादा है नहीं। पॉल ब्रास ने, लक्ष्मीकांत में भी ये question. Which of the following thinker has given the view that in India the participation in electoral politics created a democracy of caste in place of hierarchy of caste? कौन कहता है कि भारत में निर्वाचकीय राजनीति में सहभागिता ने जातियों के पद सोपान की जगह जातियों के लोकतंत्र की रचना की है? किसने ये कहा है कि भारत का जो निर्वाचन तरीका है, भारत का जो पॉलिटिकल पार्टिसिपेशन है, उसकी वजह से जातियों की कोई हिरार्की नहीं बनी है, बल्कि जातियों को डेमोक्रेसी का हिस्सा बनने का मौका मिला है। सुबिकता, सुदीप्ता कविराज का ये मानना है। ठीक है, ये फैक्चुअल से क्वेश्चंस हैं स्टूडेंट्स, ये आपको रटने ही पड़ेंगे। अब ये पूछ रहा है कि which of the following parliamentary constituency has the most candidate in Lok Sabha election. Lok Sabha election 2019 की बात है, अब तो ये क्वेश्चन बनेंगे नहीं, हाल ही में तो कोई लोग इलेक्शन हुए नहीं है। तो कह रहे हैं निजामाबाद से सबसे ज्यादा सीटें, ठीक है, सबसे ज्यादा लोकसभा निर्वाचन जो है वो निजामाबाद से हुआ। फिर पूछा है कि who among the following believes that social rational is the basis of federalism. सामाजिक तार्किकता को संघवाद का आधार किसने माना है? विलियम रिकर ने माना है। ठीक है, फेडरलिज्म से ये क्वेश्चन है, संघवाद से क्वेश्चन। फिर क्वेश्चन पूछा गया है भाई, का आंसर पॉल ब्रास नहीं आ रही हूँ अभी, 35 का आंसर।
निम्नलिखित में से किसने यह मत दिया है कि बार बार विरोधाभास के बावजूद भारत में स्थायी रुझान बहुलवाद, क्षेत्रवाद और विकेंद्रीकरण की ओर, मतलब चाहे कितना भी विरोध होता रहे लेकिन फिर भी भारत के अंदर जो विरोध, जो मल्टी प्लूरलिज्म है या रीजनलिज्म है, डिसेंट्रलाइजेशन है, सब इसकी को मानते हैं। जेम्स मैनर का ये कहना था, जेम्स मैनर ये बात कहते थे। ठीक, उसके बाद ये बोला है कि किसने सर्वप्रथम संसदीय व्यवस्था को प्रधानमंत्री शासन की संज्ञा दी है। आपको पता है ना संसदीय व्यवस्था में सबसे इंपॉर्टेंट प्रधानमंत्री होते हैं, तो प्रधानमंत्री शासन की संज्ञा किसने दी है? रिकार्ड रिचर्ड क्रॉसमैन ने, रिचर्ड क्रॉसमैन ने ये संज्ञा दी। उसके बाद क्वेश्चन पूछा है कि राजनीतिक दल का पहली बार कब यूज हुआ है? बावनवें संवैधानिक संशोधन के द्वारा। अब आपको पता है बावनवें संवैधानिक संशोधन के द्वारा जो है वो दसवीं अनुसूची आई थी और दल बदल की बातें आई थी, दल बदल की बातें आई थी, दल बदल यानी राजनीतिक दल, तो बावनवें संवैधानिक संशोधन द्वारा ये बातें आई थी। ठीक है, उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किसने अधिकारों के सार्वभौमिक सिद्धांत की खोज एक भ्रमित खोज कहा है? Quest for universal theory of right is misguided. ये क्वेश्चन भी पबमेड से लिया हुआ है और इसका आंसर माइकल वॉल्जर आएगा, माइकल वॉल्जर। ठीक है, फिर ये कह रहा है कि डॉक्टर भीमराव अंबेडकर को ड्राफ्ट कॉन्स्टिट्यूशन को स्क्रूटिनाइज करने के लिए, ड्राफ्ट कॉन्स्टिट्यूशन की जो एक कच्चा चिट्ठा बना था कॉन्स्टिट्यूशन का, उसको चेक करने के लिए भीमराव अंबेडकर को चेयरमैन बनाया था। किसने बनाया था? जो ड्राफ्ट कमेटी के मेंबर थे ना, उन्होंने ही इनको चेयरमैन बनाया था। वो ही बोले कि हमारे चेयरमैन जो है वो भीमराव अंबेडकर बने। ठीक है, फिर उसने क्वेश्चन पूछा है कि स्टेट इलेक्शन कमिश्नर को गवर्नर अपॉइंट करते हैं, ये बात कौन से आर्टिकल में है? तो आपको पता ही है, हमने जब पंचायती राज किया था हमने पढ़ा था कि जो स्टेट इलेक्शन कमीशन है वो कौन से अनुच्छेद में है? आर्टिकल 243 के में है, में है आर्टिकल 243 के में है। ठीक है, तो इसका आंसर क्या आ जाएगा? आर्टिकल 243। समझ गए, आर्टिकल 243 के बाद वैसे इलेक्शन कमीशन किसमें है? Central election commission. Central election commission article 324 में है। ठीक है, सेंट्रल इलेक्शन कमीशन आर्टिकल 324 में है, वो तो शुरू से है। लेकिन ये जो आया था स्टेट इलेक्शन कमिश्नर, ये आया था आपका seventy third constitutional amendment act, seventy third constitutional amendment act 1992 से ये आया था। ठीक है, और आर्टिकल 243 के के अंदर ये बातें लिखी हुई। उसके बाद क्वेश्चन है कि which of the following thinker believes that traditional political scientist suffered from theoretical malnutrition and surfeits of facts. कौन ऐसा मानता है कि परंपरागत राजनीतिक वैज्ञानिक सैद्धांतिक जो परंपरागत ट्रेडिशनल पॉलिटिकल थिंकर है ना, उनको एक बीमारी है। क्या बीमारी है? कुपोषण या तथ्यों के अतिरेक से पीड़ित थे। भाई किसने ऐसा माना जो ट्रेडिशनल थिंकर है ना, उनको कुपोषण या भाई तथ्यों से दूर भागते थे? कौन ऐसी बात बोलते थे? तो कोई भी जो ट्रेडिशनल नहीं था। तो इनमें से कौन ऐसा था जो ट्रेडिशनल थिंकर नहीं था? डेविड ईस्टन ट्रेडिशनल नहीं था। तो आंसर क्या आ जाएगा? ट्रेडिशनल।
मतलब डेविड ईस्टन। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? नेक्स्ट क्वेश्चन है, ये पूछा है कि जो ये रिवोल्यूशन है ये किससे संबंधित नहीं है, इनमें से कौन सा रिवोल्यूशन का पेयर जो है वो करेक्ट नहीं है। ट्यूनीशिया का जैस्मिन रिवोल्यूशन, ठीक है, इजिप्ट का वेलवेट रिवोल्यूशन। आपको ये बताना है कि ये रिवोल्यूशन जो है कौन सा सही पेयर नहीं है, इनमें से कौन सा रिवोल्यूशन का पेयर सही नहीं है। म्यांमार का सैफरन रिवोल्यूशन, ठीक, तो आपको पता होना चाहिए जो वेलवेट रिवोल्यूशन है वो चेक रिपब्लिक का था। किसका था ये? चेक रिपब्लिक का। बाकी सब सही मैच है, वेलवेट रिवोल्यूशन चेक रिपब्लिक का था, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है? नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है, इसका आंसर ए आ जाएगा, उसने इनकरेक्ट पूछा है, नॉट करेक्ट पूछा है, तो आंसर आ जाएगा फर्स्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of the following is not, which among the following see power as productive power means it produces identity and subjective. किसने शक्ति उत्पादक है, अर्थात शक्ति पहचान व्यक्ति परकता का निर्माण करती है। कौन कहता था शक्ति सब जगह है, शक्ति ही सब कुछ है? माइकल फूको। हमने पावर में ये बात पढ़ी है, माइकल फूको जो है, मिशेल फूको जो है, वो ये बातें करते थे। भारत के जो सेक्युलरिज्म का कंसेप्ट है उसमें से क्या नहीं मिलता? क्या भारत की पंथ निरपेक्षता का बहुमूल्य चरित्र है, मतलब कि मल्टी वैल्यूज है, उसके अंदर बहुत सारी वैल्यूज हैं? यस। यह विशिष्ट सामुदायिक अधिकार को भी स्वीकार करता है, मतलब कि पर्टिकुलर कम्युनिटी स्पेसिफिक राइट्स, जैसे कि जैन, जैसे सिख, ये पर्टिकुलर कोई कम्युनिटी है, इनके अधिकारों को भी एक्सेप्ट करता है, बिल्कुल सही बात है। इसने प्रिंसिपल्ड डिस्टेंस, मतलब आइडिया ऑफ प्रिंसिपल डिस्टेंस को, भाई ये सबके अलग अलग अलगाववाद के विचारों को मानता है। जैन कुछ और कह रहे हैं, सिख कुछ और कह रहे हैं, हिंदू कुछ और कह रहे हैं, क्रिश्चियन कुछ और कह रहे हैं, सबकी मानता है, ठीक है। It is not committed to different model of moral reasoning. यह नैतिक तार्किकता के एक अलग प्रतिमान के प्रति वचनबद्ध नहीं है, ये इसका आंसर नहीं होगा, ठीक है। आंसर क्या आएगा? फोर। क्वेश्चन नंबर 145 क्या कह रहा है? ये क्वेश्चन हमने पढ़ा था। सैमुअल ब्रिटन इनमें से किसे लोकतंत्र का आर्थिक परिणाम मानते हैं? आर्थिक परिणाम, उन्होंने कहा लोकतंत्र के अंदर एक फिस्कल डेफिसिट होता है सरकार को, ठीक है, तो फिस्कल डेफिसिट इसका आंसर है, राजकोषीय घाटा इसका आंसर है। 146, किसने ये कहा कि भारत में मौलिक अधिकार उसकी राष्ट्रीय सुरक्षा की नींव पर आधारित है? मतलब जो फंडामेंटल राइट्स है वो किस पे आधारित है? राष्ट्रीय सुरक्षा। अगर, अगर कहीं पे भी राष्ट्रीय सुरक्षा का हनन हो रहा है, मान लो कोई ऐसा कानून बन गया, ऐसा मौलिक अधिकार है जिससे राष्ट्रीय सुरक्षा को खतरा है, तो हम उसको तोड़ देंगे, है ना, हम मौलिक अधिकार को खत्म कर देंगे अगर राष्ट्रीय सुरक्षा को थ्रेट बन रहा है। जैसे बोलने का अधिकार, राइट टू स्पीच, एक मौलिक अधिकार है, लेकिन अगर इस राइट टू स्पीच की वजह से मेरा नेशनल इंटरेस्ट नुकसान में है तो मैं इस राइट टू स्पीच को छीन लूंगी, जैसे फौजियों का राइट टू स्पीच छीना होता है। तो अल्लादी कृष्ण स्वामी अय्यर ने ये बात कही, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित विचारों में से किसका ये तर्क है अधि-, अधिनायक एक ऐसे व्यक्ति का शासन है।
डिक्टेटरशिप एक ऐसे व्यक्ति का शासन है जिसने प्रमुख रूप से विरासत द्वारा अपना स्थान प्राप्त नहीं किया, अपितु बल या सहमति से, बल से या सहमति से, भाई चाहे तो फोर्स का यूज करके और चाहे सबकी सहमति से, कंसेंट से, ये या दोनों के संयोजन से ये प्राप्त किया है। तो ये अल्फ्रेड कोबा ने ये स्टेटमेंट कही थी डिक्टेटरशिप के लिए, ठीक है। अगेन पबमेड से क्वेश्चन है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा है, which among the following, which one of the following thinker has given the opinion that any attempt to create a welfare state must lead inevitably to totalitarian. ये पूछ रहा है कि इसमें से ये, ये किस विद्वान का मत है कि कल्याणकारी राज्य बनाने का कोई भी प्रयास अंत तो गत्वा सर्वसत्तावाद को जन्म देगा। इसका आंसर जहां तक मुझे लग रहा है वो फ्रेडरिक हैयक होगा, but I am not sure, मैं इस क्वेश्चन को अभी मार्क नहीं करूंगी। क्वेश्चन नंबर 149 ये कह रहा है कि निम्नलिखित में से किस स्थान पर भारत के उच्चतम न्यायालय की पीठ पहली बार दिल्ली से बाहर अधिविष्ट हुई? किस स्थान पर भाई दिल्ली के अलावा हमारी सुप्रीम कोर्ट और कहां पे आज तक लगी है? हैदराबाद, हैदराबाद के अंदर ये लगी है। आर्टिकल आपका है, आर्टिकल आई थिंक 124, 140 के अंदर ये बात लिखी हुई है कि प्रेसिडेंट और चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया की सहमति से सुप्रीम कोर्ट का स्थान बदला भी जा सकता है। तो आज तक दिल्ली से हटाकर हैदराबाद में इसको स्थापित किया था कुछ समय के लिए। भारत बनाम इंडिया, ये हमने किया था जब हम अपनी मूवमेंट्स कर रहे थे, जब हम अपने अलग-अलग तरीके की मूवमेंट्स कर रहे थे, भारत वर्सेस इंडिया। इंडिया किसके संदर्भ में यूज किया था? अर्बन एरिया के बारे में, ठीक है, शहरों के बारे में। और भारत शब्द किसके लिए यूज किया था? गांव के बारे में, रूरल एरिया के बारे में, ठीक है। तो आपको ये बताना है कि ये शब्द किसने कॉइन किया था। हमने पढ़ा था शरद जोशी ने, तो आंसर है शरद अनंतराव जोशी, ठीक है। तो ये आपका 2019 का क्वेश्चन था। आई होप आपको कुछ क्लैरिटी लगी कि कहाँ से कैसे क्वेश्चंस बन रहे हैं, ठीक है, या कैसे आपको देखने हैं। तो फिर हम 2018 का और करेंगे, पर पहले पबमेड वाला सेक्शन कंप्लीट करेंगे। Thank you so much, take care, bye bye.